Welcome to Target for IQ. आइए आज हम क्या करेंगे, सेक्शन 114 इलस्ट्रेशन एफ से करेंगे। ओके, पिछली वीडियो में हमने ए से लेके ई तक कर लिया था। आइए F, that the common course of business has been followed in particular cases. एक बात बताइए, आप कोई भी काम अपना करेंगे, रहते हुए करेंगे, कॉमन कोर्स ऑफ बिजनेस के दौरान ही करेंगे, ऑफिस में बैठ के ही करेंगे, जिस टाइम पे कहा गया उसी टाइम करेंगे ना। ये जस्ट सिंपल सी बात है, ठीक है। तो क्या है, मान लीजिए कि कॉमन कोर्स ऑफ बिजनेस में सबसे बड़ी बात आ सकती है जो आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएगा, वो ये है कि एक ए फर्म है, ठीक है, उससे बी नाम का पर्सन, बी नाम का पर्सन आया और कहा कि मुझे टेन के, टेन थाउजेंड रुपीज़ लोन चाहिए। वहीं पर जब आया तो सी नाम का जो अकाउंटेंट था उसने क्या किया, नोट कर लिया था कि ये इस काम के लिए आया है और ये इसने जो अकाउंटेंट है दूसरे, मतलब अकाउंटेंट ने नोट कर लिया था कि इसने टेन के लिए हैं। अब ए फ्यूचर में अपनी मनी मांग रहा है तो बी कह रहा है नहीं मैंने तो ऐसा नहीं किया, और अकाउंटेंट जो है वो मान लीजिए आ नहीं पा रहा है, तो क्या जिस अकाउंट बुक्स में, जिस अकाउंट बुक में अकाउंटेंट ने लिखा होगा वो कोर्ट में पेश हो सकती है? बिल्कुल पेश हो सकती है, ठीक है, कोर्ट में पेश हो सकती है, ठीक है। तो क्या हो गया, आपका कॉमन कोर्स ऑफ बिजनेस के दौरान काम हुआ। लेकिन अब आइए यहाँ पर देखते हैं हम लोग इलस्ट्रेशन। इलस्ट्रेशन एफ क्या कहता है, जो एक्सेप्शन है, the question is whether a letter was received, it is shown to have been posted but the usual course of the post was interrupted by disturbances. मान लीजिए डीटीडीसी से मैंने कुछ पोस्ट किया, ठीक है, वो पोस्ट निकल भी गया, लेकिन क्या है कि वहाँ पर क्या हो गया है, पूरा का पूरे एरिया में कुछ भी रैली निकल रही है तो उसमें कुछ दंगा हो गया है, कुछ भी हो गया है, ठीक है। अब वो एरिया पूरा बंद कर दिया गया है अभी के लिए, ठीक है। तो क्या डिस्टर्बेंसेज आए ना, तो इसमें डीटीडीसी वालों की गलती नहीं है ना, उस डिस्टर्ब्ड एरिया में किसी पर्सन को जाने के लिए मना किया है, इसलिए क्या हो गया, लेटर अभी रुक गया है। ओके, नेक्स्ट देखिए आप जी, the evidence which could be and is not produced would if produced be unfavourable to the person who withholds it. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा है, ठीक है, क्लॉज बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए लिखा है that the evidence which could be, could be मतलब एक एविडेंस है उसे कोर्ट में पेश किया जा सकता है, पर पेश नहीं किया गया, लिखा है ना, is not produced. If produced, क्योंकि अगर वो प्रोड्यूस होता ना तो क्या होता, इस पर्सन के, ये जो ए पर्सन जिससे मांगा था उसके फेवर में नहीं होता। एक बात बताइए, आपसे कोई चीज़ पूछी जा रही है, ठीक है, आपसे एविडेंस मांगा जा रहा है, अगर आप सही हो तो आप एविडेंस ला के नहीं दे दोगे, तो कोर्ट क्या प्रिज्यूम करेगी, मैंने आपसे एविडेंस मांगा, प्रोड्यूस कहा है तो इसका मतलब एविडेंस में डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मांगा, ठीक है, प्रोड्यूस का मैंने मांगा है तो आप ला के दे सकते हो ना, अगर आप ला के नहीं दे रहे हो, ठीक है, तो क्या है, मैं तो यही मानूँगा कि क्या है, आपके अगेंस्ट में वो एविडेंस है, इसीलिए आप ला के नहीं दे रहे हैं। आइए अगली चीज़ पढ़ते हैं। यहाँ पर क्या कह रहे हैं, a man refuses to produce a document which could bear on a contract of small importance. क्या कह रहे हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट जो भी जो डॉक्यूमेंट था ना वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट, बहुत ही स्मॉल इंपॉर्टेंस थी उसकी, ठीक है, on which he sued but which might, क्या है, बहुत ही आम था, मैं ला के दे सकता था, लेकिन क्या है, वो उसकी फैमिली, उसकी रेपुटेशन को इंजरी पहुंचाती, ठीक है, ऐसा भी तो हो सकता है। तो कोर्ट को एक तरफ ये भी सोचना है कि क्या है, और फैमिली पे असर पड़ता, ठीक है, तो क्या होता, रेपुटेशन खराब होती, इसलिए मैं नहीं लाया, सिंपल सी बात है। आइए अब नेक्स्ट देखते हैं, एच बहुत इंपॉर्टेंट है जी, ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा। That if a man refuses to answer a question which he is not compelled to answer by law, the answer if given would be unfavorable to him. ठीक है, मान लीजिए कुछ क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, man that if a man refuses to answer a question, जिसके लिए उसे कंपेल नहीं किया, मजबूर नहीं किया, आप पे कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है, तो क्या है, द आंसर इफ गिवन, अगर वो आंसर दिए गए तो क्या है, उसके लिए अनफेवरेबल होंगे, और इसके लिए प्रोविजन भी बने हैं, और बने कहाँ पर है, उसके लिए जो प्रोविजंस बने हैं वो सेक्शन 132 एंड 147 में बने हैं, आगे हम जाके वो भी पढ़ेंगे। ओके, तो देखिए यहाँ पर इलस्ट्रेशन एज टू एच में क्या कह रहा है, a man refuses to answer a question which he is not compelled to answer by law, but the answer to it might cause loss to him in matters unconnected with the matter in relation. क्या है, आप अनकनेक्टेड मैटर्स पे अगर क्वेश्चन पूछ रहे हो, मान लो कनेक्टेड है किसी और चीज़ से, पूछ रहे हैं किसी और चीज़ से, तो क्या है, वो उस पे क्या हो सकता है, लॉस पहुँचा सकता है, जिसमें वो फंसा भी नहीं है वो उसमें भी फंस जाएगा जानबूझ के, ठीक है। अब देखिए अगला, अगला यहाँ पर क्या कह रहा है कि That when a document creating an obligation is in the hands of the obligor, the obligation has been discharged. ठीक है, ये क्या बोल रहे हैं? The obligation has been discharge. तो इसमें क्या आ सकता है, इसमें आपको मैं आप समझाती हूँ। जैसे कि मानिए कि बिल ऑफ एक्सचेंज है, क्या है? बिल ऑफ एक्सचेंज है। बिल ऑफ एक्सचेंज की जगह आप प्रॉमिसरी नोट भी ले सकते हैं। ठीक है, आप क्या ले रहे हैं, कोई कह रहा है कि मानिए एक पर्सन है, वो कह रहा है I will pay, क्या कह रहा है? I will pay. ठीक है, बी भी कह रहा है I will pay, I W पे ले दीजिए। ठीक है, सी भी यही कह रहा है और सी से वापस ए के पास चला जा रहा है। ठीक है, तो क्या कह रहे हैं? I will pay, I will pay, obligation तो लगी हुई है। ठीक है, ऑब्लिगेशन क्रिएट किसने की? प्रॉमिसरी नोट की ऑब्लिगेशन क्रिएट हुई ए के द्वारा। ठीक है, क्योंकि वो उसको पे करना था। ठीक है, लेकिन उसके पास वापस सी के थ्रू चली गई, इसका मतलब क्या हुआ? डिस्चार्ज हो गई। क्या हुआ? डिस्चार्ज हो गई। लेकिन अगर डी ने नहीं दिया, डी ने नहीं दिया, ए ने ही चोरी कर लिया डी से, तो क्या हो गया? वो आपके एक्सेप्शन में आ गया। जैसे कि आप यहाँ देखिए क्या लिखा है, but the circumstances of the case are such that he may have stolen. मतलब ए ने क्या है, जिसने ऑब्लिगर है ए, ऑब्लिगेशन क्रिएट की थी कि मैं दूँगा, अब वापस डी के पास डी ने दे दिया ए को तो ठीक है, लेकिन ए ने स्टोल कर लिया, वो गलत है। क्या है? वो गलत है। ठीक है, may have stolen, got it. अब देखिए आपको मेरे को एक चीज़ बतानी है इसमें, मैंने आपको बीच में रिलेट नहीं, फोर तो फिनिश हो गया, ठीक है, लेकिन इसमें बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट भी हैं, ठीक है, जिससे सेक्शंस रिलेट होते हैं। जैसे इसमें कहा गया कि क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं जो ज़रूरी नहीं है आंसर देना, तो हम रिलेटिव चीज़ भी पढ़ेंगे। क्या करेंगे? रिलेटिव चीज़ भी पढ़ेंगे। आपको एक एक चीज़ को रिलेट करना है, और मैं रिलेट कब करवाऊंगी? जब वो सेक्शंस करवाऊंगी। ये वीडियो और पिछली वीडियो आपका करके क्या हुआ, सेक्शन 114 कंप्लीट हो गया। पहले का आप लोग याद क्या करेंगे, मैं आपको कुछ वर्ड्स बता देती हूँ। क्या बता देती हूँ? की वर्ड्स बताऊंगी मैं। ओके, की वर्ड्स में आपको क्या पता करना है। पहले का जैसे आपका वो था, क्या था, स्टोलन गुड्स, जो आपका इलस्ट्रेशन ए है उसका क्या था, आपका था स्टोलन गुड्स। नेक्स्ट का क्या होगा आपका, कोई बताएगा? कमेंट बॉक्स में लिखना आप। स्टोलन गुड्स हो गया, अकम्प्लिस हो गया, बिल ऑफ एक्सचेंज हो गया, डी बिफोर वैलिडिटी पीरियड हो गया, E judicial and official act हो गया, F normal course of business हो गया, जी एविडेंस नॉट प्रोड्यूस्ड हो गया, एच रिफ्यूज आंसर हो गया और आई क्या हुआ, ऑब्लिगेशन डिस्चार्ज्ड। ये आप सबको करके रखना है। ओके, तब तक मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेके आती हूँ। थैंक यू एवरीवन और please like share and subscribe करिए।